ओ
चालीस के दशक की एक ऐसी अदाकारा जो बेहद खूबसूरत थी।
कोई नगमा है न कोई साज़ है।
खूबसूरती ऐसी बला की कि उन्हें एक बार कोई देख लेता तो उनके चेहरे से नज़रें हटाना मुश्किल हो जाता। वो इतनी सुंदर थी कि उन्हें हमेशा पर्दे में ही रखा जाता था ताकि किसी की नीयत उनको देखकर खराब न हो जाए। कौन थी वो अदाकारा और Dilip Kumar से उनका क्या संबंध था कि उन्होंने अपनी सबसे प्यारी चीज़ उन्हें सौंप दी? जानेंगे और भी बहुत कुछ, बस बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं नीलम शुक्ला देवांगन और आप देख रहे हैं drama series indian.
तू ही ऐ दिल बता किसने देकर सदा,
चालीस के दशक की ये अदाकारा फिल्म इंडस्ट्री में बहुत खास स्थान रखती थी।
आँखों का पैमाना छलका दिया।
हम जिस हसीना की खूबसूरती का बखान कर रहे हैं वो थी नसीम बानो, दिग्गज अभिनेत्री सायरा बानो की मां और अभिनेता Dilip Kumar की सास। ऐसी सास जो Dilip Kumar से सिर्फ छह साल बड़ी थी। जी हाँ, सिर्फ छह साल। उनके पिता वहीद अली खां हसनपुर के नवाब थे और मां शमशाद बेगम गायिका थीं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि शमशाद बेगम लेके पहला पहला प्यार वाली शमशाद बेगम नहीं थी, बल्कि इंडस्ट्री में छमिया बाई के नाम से उनकी शोहरत थी। नसीम बानो का जन्म चार जुलाई उन्नीस सौ सोलह को हुआ था और उस समय उनका नाम रोशन आरा बेगम था। कहते हैं कि वो इतनी खूबसूरत थी कि उनके माता-पिता उन्हें पर्दे में रखते थे और स्कूल भी भेजते थे तो पालकी में। एक बार नसीम अपने स्कूल की छुट्टियों में अपनी माँ के साथ फिल्म सिल्वर किंग की शूटिंग देखने गई थी और बेहद प्रभावित हुई। उधर स्टूडियो में नसीम की सुंदरता देखकर कई फिल्मकारों के बीच उनकी चर्चा होने लगी। उन्हें कई प्रोड्यूसरों ने फिल्मों में काम करने का ऑफर भी थमा दिया, लेकिन उनकी मां ने बच्ची है कहकर इन प्रस्तावों को ठुकरा दिया। लेकिन नसीम बानो ठान चुकी थी कि उन्हें अब अभिनेत्री ही बनना है। मां के विरोध के बावजूद नसीम बानो जिद पर अड़ी रहीं और घर में भूख हड़ताल कर दिया और इजाज़त लेकर ही मानी।
ओ सोए हुए मन में खुशी की लहर आई, खुशी की लहर आई।
जब मुंबई आई तो उन्होंने प्रोड्यूसर सोहराब मोदी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया और कई फिल्में की। इन फिल्मों में तलाक, मीठा जहर, बसंती और भी कई शामिल हैं। लेकिन फिल्म पुकार में नूरजहां का किरदार निभाकर नसीम मशहूर हो गई।
ज़िंदगी का भी क्या साज है, बज रहा है और बेआवाज़ है।
फिल्म की पब्लिसिटी के दौरान उनकी सुंदरता पर उनको ब्यूटी क्वीन और परी चेहरा का नाम दिया था, जो काफ़ी सालों तक इनके साथ रहा। फिल्मी करियर में अपने पैर जमाने के बाद नसीम बानो ने अपने बचपन के दोस्त मियां एहसान उल हक से शादी की, जो कि एक वास्तुकार थे। उनके साथ नसीम बानो ने ताजमहल पिक्चर्स के बैनर की शुरुआत की। इस बैनर तले उन्होंने 1940 और 50 के दशक के दौरान कई फिल्में बनाई, जिसमें उजाला, बेगम, मुलाकात, चांदनी रात और अजीब लड़की जैसी फिल्में शामिल हैं।
धड़कने लगा दिल मोहब्बत के डर से, वो नजर मिल गई जाने किसकी नजर से।
उनके दो बच्चे थे, पहली बेटी सायरा बानो और एक बेटा सुल्तान अहमद। दोनों को पढ़ने के लिए लंदन भेज दिया गया। विभाजन के बाद नसीम के पति एहसान उल हक ने भारत छोड़ दिया और पाकिस्तान में बस गए, पर नसीम अपने बच्चों के साथ भारत में ही रहने लगी। वो सोहराब मोदी के मिनर्वा मूवीटोन फिल्म्स में भी काम करती रहीं। फिल्म शीश महल में उनके शानदार अभिनय को बरसों तक याद रखा गया।
धूप छाँव है दुनिया, धूप छाँव है दुनिया।
उन्होंने कई फिल्मों में यादगार अभिनय किया, लेकिन सन उन्नीस सौ सत्तावन में बनी मिनर्वा के नौशेरवान ए आदिल में एक छोटी सी भूमिका निभाने के बाद अभिनय छोड़ दिया।
कुर्बानी जान की नहीं, तुम्हारे उसूलों की कुर्बानी मांगती हूँ। आज माँ की इज्जत बेटे के हाथ है।
उनके अभिनय छोड़ने का कारण भी काफ़ी दिलचस्प है। वो नहीं चाहती थी कि फिल्मों में भाग्य आजमाने जा रही उनकी बेटी सायरा बानो की तुलना कोई उसकी माँ यानी कि नसीम बानो से करे। पर अभिनय छोड़ने के बाद भी वो सक्रिय भूमिका में बनी रहीं। पहले एक निर्माता के रूप में उन्होंने अपने हाथ आजमाए और बाद में अपनी बेटी की ड्रेस डिजाइनर बनी। जब सायरा ने 1961 में फिल्म जंगली की तो उनकी ड्रेस डिजाइनर नसीम ही थी।
बिन सारा गुजारा तोरी अब जाने दे मुझे मोरे सजना।
अब आते हैं उनके और Dilip Kumar के रिश्ते पर। कहा जाता है कि Dilip Kumar और सायरा बानो की शादी के पीछे भी नसीम बानो का हाथ था। सायरा बानो भी एक सफल अभिनेत्री के तौर पर अपने पैर जमा चुकी थीं।
भाई बत्तूर भाई बत्तूर, अब जाएंगे कितनी दूर।
इसी बीच 1960 में नसीम बानो ने पाली हिल इलाके में Dilip Kumar के बंगले के पास ही जमीन खरीदी। बस यहीं से शुरू हुआ मुलाकातों का सिलसिला। दिलीप नसीम बानो के काफ़ी क्लोज थे क्योंकि दोनों की उम्र में कोई खास अंतर नहीं था, तो दोनों की दोस्ती काफ़ी गहरी हो चली थी। इधर सायरा के जीवन में प्रेम पींगे बढ़ा रहा था। वो एक दूसरे अभिनेता के साथ मोहब्बत करने लगी थी। वो थे जुबली कुमार उर्फ राजेंद्र कुमार।
तुम्हें और क्या दूं मैं दिल के सिवाय,
एक दौर ऐसा भी था जब सायरा राजेंद्र कुमार के अफेयर के चारों तरफ चर्चे थे।
तुमको हमारी उम्र लग जाए।
सायरा की राजेंद्र कुमार के साथ डेटिंग की खबरें आने लगी थीं। लिहाजा फिल्मकार सायरा को राजेंद्र कुमार के साथ कास्ट करते रहे। इत्तेफाकन दोनों की ऑन स्क्रीन जोड़ी लोगों को पसंद आने लगी। दोनों की साथ में कई फिल्में हिट होती गईं। 1964 में रिलीज हुई फिल्म आई मिलन की बेला में राजेंद्र कुमार के ऑपोजिट सायरा बानो नजर आई थीं।
आहा आई मिलन की बेला देखो आई, हाय उनसे नैन मिले मैं शर्माई, हाय हाय।
उस वक्त उनकी खूबसूरती के चर्चे हुआ करते थे। खूबसूरत सायरा बानो को देख राजेंद्र कुमार भी अपना दिल उन्हें दे बैठे।
तुम आहे भरो और शिकवे करो, ये बात हमें मंजूर नहीं।
बस यहीं से सायरा राजेंद्र के रोमांस के चर्चे शुरू हुए। पर विडंबना ये थी कि जुबली स्टार की पत्नी और तीन बच्चे थे। नसीम बानो को जब ये बात पता चली तो वो चिंतित हो गई। वजह थी एक तो राजेंद्र कुमार हिंदू थे, दूसरी ये कि वो शादीशुदा और तीन बच्चों के बाप भी थे। वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि सायरा राजेंद्र कुमार से मिले भी, पर वो सायरा के करियर के कारण ये कर नहीं पाई। इसी बीच सायरा राजेंद्र की जोड़ी 1966 में आई फिल्म अमन और 1968 में आने वाली फिल्म झुक गया आसमान की शूटिंग के दौरान खासी शोहरत बटोर रही थी।
अभी तो तुम हो मेरे साथ कि हमको नींद नहीं आती।
उधर नसीम बानो को भी अपनी बेटी की नादानी पर गुस्सा आ रहा था। उन्होंने इस बात की चर्चा फिल्म इंडस्ट्री के कई लोगों से की।
सबने सायरा को शादीशुदा और बाल बच्चेदार राजेंद्र कुमार से दूर रहने के लिए प्यार से समझाया था, पर कहते हैं ना कि प्यार में डूबे इंसान को समझाना इतना भी आसान नहीं होता है, तो सायरा नहीं मानी। हालांकि राजेंद्र कुमार को बात कुछ समझ में आ गई कि उनका घर परिवार है, सो वो खुद सायरा से दूर होने लगे। दोनों की दूरियों की खबरें भी आने लगीं। किस्सा सायरा बानो के जन्मदिन का है। 23 अगस्त 1966 को सायरा बानो अपना 22वां जन्मदिन मना रही थी। कहते हैं Dilip Kumar भी आमंत्रित थे, लेकिन उन्होंने पहले ही समारोह में शरीक न होने का खेद पत्र भिजवा दिया था। राजेंद्र कुमार से बढ़ती दूरियों के कारण सायरा खासी अपसेट थीं। मामला तब और तूल पकड़ता दिखने लगा जब समारोह में राजेंद्र कुमार अपनी पत्नी के साथ पहुंच गए। अब तो सायरा पागल ही हो गई और रोने लगी। मामले की गंभीरता भांप नसीम बानो ने Dilip Kumar को फोन किया और सिचुएशन संभालने की मिन्नतें करने लगी। दिलीप साहब ना नहीं कह सके और सायरा के जन्मदिन पर आए। जन्मदिन की पार्टी खत्म होने के बाद रात में नसीम बानो ने Dilip Kumar से सायरा बानो को समझाने को कहा। दिलीप साहब ने सायरा बानो से कहा कि वे राजेंद्र कुमार के साथ लव स्टोरी पर अपना स्टैंड क्लियर करें, उनसे रिलेशनशिप की बेवकूफ़ी भरी हरकत ना करें। Dilip Kumar उन्हें समझाते रहे। सायरा मान गई, पर हैरत भरी शर्त के साथ। कहते हैं कि सायरा बानो ने कहा कि अगर Dilip Kumar उनसे शादी को राजी हो जाएं तो वो राजेंद्र कुमार का पीछा छोड़ देंगी। आखिर Dilip Kumar को सायरा बानो की जिद के आगे झुकना पड़ा। हालांकि सायरा बानो ने अपने इंटरव्यू में इस चर्चा को गलत बताया था और कहा था कि वास्तव में दिलीप साहब ने ही उन्हें प्रपोज किया था। बहरहाल उसी साल यानी 1966 में ही दोनों विवाह बंधन में बंध गए। सायरा के जन्मदिन के 6 हफ्ते बाद सबको हैरान करने वाली खबर आई कि दोनों 2 अक्टूबर 1966 को मंगनी करने जा रहे हैं। सब हैरान थे कि आखिर सायरा बानो के जन्मदिन के महज 2 महीने में ऐसा क्या हुआ कि Dilip Kumar मंगनी और फिर निकाह को राजी हो गए। बाद में पता चला कि Dilip Kumar, जो फिल्म इंडस्ट्री में द मोस्ट एलिजिबल बैचलर संबोधित किए जा रहे थे, उन्होंने विवाह के लिए हामी भर दी और इस तरह Dilip Kumar अपनी दोस्त नसीम बानो के दामाद बन गए। सायरा और Dilip Kumar की मैरिड लाइफ काफ़ी अच्छी बीती और बाद के वर्षों में दोनों ने फिल्म में साथ काम भी किया और अपनी ऑन स्क्रीन जोड़ी भी बनाई।
गजब चमकई बिंदिया गोरी आधी रात।
बीच के एक दो वर्षों को छोड़कर जब दिलीप साहब ने आसमा नाम की एक महिला से शादी कर ली थी, अगर उन एक दो वर्षों को छोड़ दिया जाए तो सायरा बानो के साथ उनके संबंधों को मोहब्बत की मिसाल के तौर पर याद किया जाता है। तो आपको हमारी आज की ये स्टोरी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब अपनी दोस्त और होस्ट नीलम शुक्ला देवांगन को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।